Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा आठ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ प्रखर सब्जेक्ट इंग्लिश की वर्कबुक के सॉल्यूशन, जिसमें हमने काफ़ी सारे वर्कशीट्स के सॉल्यूशन देख लिए हैं। यहाँ पर हम कंटिन्यू देखेंगे OCR Formative Assessment फोर्थ का सॉल्यूशन। तो वीडियो के अंत तक बने रहना इसी तरह मेरे साथ, ताकि आपको सभी क्वेश्चन के आंसर्स अच्छे से समझ आ सकें। क्वेश्चन फर्स्ट है, tick the item that you will not use while constructing a house. आपको टिक करना है उस आइटम को जो यूज़ नहीं किया जाता एक हाउस बनाने में, घर बनाने में, घर के कंस्ट्रक्शन में। वाटर, ब्रिक्स, सीमेंट, फोन। तो देखिए ब्रिक्स का यूज़ किया जाता है, सीमेंट का यूज़ किया जाता है, वाटर का यूज़ किया जाता है, बट फ़ोन का यूज़ नहीं किया जाता है। ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है tick the opposite word for, word for public. तो पब्लिक का अपोजिट हो जाएगा पब्लिक। एक पब्लिकली करते हैं, एक प्राइवेट करते हैं, ठीक है। तो पब्लिक थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Tick the sentence that is written correctly, can you speak loudly question mark. तो यहाँ पर हो जाएगा ये करेक्ट। नेक्स्ट है tick the correct verb for the given sentence, Lokesh blank me yesterday to borrow my sweater. तो यहाँ हो जाएगा Lokesh called me yesterday to borrow my sweater. Lokesh ने बुलाया मुझे पिछली रात को उधार लेने के लिए मेरा स्वेटर, ठीक है, बोरो यानी उधार लेना। Which word is the sentence below is a pronoun. Pronoun बताना है जो कि नाउन की यूज, uh, जगह यूज किया जाता है, जिसे हिंदी में कहते हैं, uh, सर्वनाम, ठीक है। We play cricket every day after school. हम खेलते हैं क्रिकेट प्रत्येक दिन स्कूल के बाद। तो यहाँ पर हो जाएगा वी, हम जो है प्रोनाउन, तो ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है Rahul and Anand blank the match today. तो यहाँ हो जाएगा Rahul, is Rahul and Anand, are Rahul and Anand play the match today, playing the match today. तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ करेक्ट। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन को करेक्ट कर देंगे, ठीक है। क्या राहुल एंड आनंद खेल रहे हैं आज मैच को, ठीक है। नेक्स्ट सेवन क्वेश्चन है choose the word to complete the sentence correctly. Seema is blank for her singing competition. तो यहाँ हो जाएगा Seema is practising for her singing competition. Seema practice कर रही है उसकी सिंगिंग कॉम्पिटिशन के लिए। नेक्स्ट है choose the word pair that will complete the sentence correctly. We have an blank for an blank appointment with the doctor. तो यहाँ हो जाएगा we have an hour for our appointment with the doctor. हमारे पास एक घंटे के लिए, अ, हमारा जो अपॉइंटमेंट है वो डॉक्टर के साथ है, ठीक है। देन है read the poem given below and answer the question. आपको पोइम जो है वो रीड करनी है और आंसर दिए गए हैं इससे रिलेट जिनके आपको आंसर करने हैं। तो यहाँ पर पोइम है I saw snake and run away. मैंने एक सांप देखा और भाग गया, भाग गई मैं, मतलब या तुम भाग गए, ठीक है। सम स्नेक्स आर डेंजरस, कुछ स्नेक्स जो होते हैं वो डेंजरस होते हैं। दे से बट मदर सेज, उन्होंने कहा कुछ डेंजर्स होते हैं ऐसे, but mother says that kind is good, दयाल, दयालुता जो होती है वो अच्छी होती है। Eat up insects for his food, and वो, अ, ईट करते हैं, खाते हैं इंसेक्ट्स फॉर उनके फूड के लिए। It is just a harmless garden snake, ये एक हार्मलेस गार्डन है स्नेक का। तो यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन है, which line says that child is afraid of snakes, I saw say snake and run away. जो अफ्रेड करता है चाइल्ड को, जो डराता है, ऐसा कौन सा सेंटेंस है इसमें है, देखिए मैंने स्नेक देखा और मैं भाग गया, ठीक है। तो ये डरा रहा है, एक बच्चे की लाइन को, अ, दर्शा रहा है जो कि डरा हुआ है बच्चा, तो ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। But mother says that kind is good, but माता ने कहा कि दयालुता अच्छी होती है। What is mother referring to, तो यहाँ पर, अ, मदर बता रही है गार्डन स्नेक के बारे में, ठीक है। तो ये डन होता है आपका O C R Formative Assessment fourth का सॉल्यूशन। इसी के साथ हम आगे भी सॉल्यूशन देखेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेटेड देखेंगे। तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।